ढाई किलो का हाथ, मैडम जी का साथ और पाकिस्तान की ना ना नक्को नक्को, कितना Nostalgia भाई। पार्ट टू में तो पार्ट वन के सीन्स का इतना रिजेम्बलेंस था कि मूवी की स्टोरी क्या थी कुछ पता ही नहीं चला। तो यार, जैसा कि आपको पता ही होगा कि Sunny Deol, ameeshapatel और जीते I mean utkarshsharma starrer Gadar 2 आज थिएटर्स में रिलीज हो चुकी है, जो कि 2001 की ही ब्लॉकबस्टर मूवी Gadar पार्ट 1 का ही सीक्वल है, जिसे Anil Sharma ने ही डायरेक्ट किया है, जिन्होंने इसका फर्स्ट पार्ट भी बनाया था। और जैसा कि gadar 2 का टाइटल द कथा कंटिन्यूज है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए मूवी 20 से 22 साल बाद की स्टोरी बताती है, जिसे अगर मैं छोटे शब्दों में बताना चाहूं तो स्टोरी वही अपने सेम फॉर्मूला को यूज करती है, जहां Sunny Deol के बेटे चरणजीत को पाकिस्तान आर्मी पकड़ लेती है और बस फिर क्या, तारा सिंह पाकिस्तान जाता है, आर्मी की ऐसी की तैसी करता है और अपने बेटे को वहां से वापस लेके आ जाता है। बस कहानी खत्म, पैसा हजम। लेकिन स्टोरी से सानू की, यही Anil Sharma ने भी सोचा होगा, क्योंकि उन्हें तो अपने बेटे को रीलॉन्च करना था। जहां देखा जाए तो पूरी मूवी में 60 से 70% रोल उनके बेटे utkarshsharma का ही है। लेकिन बाय गॉड, जब जब सन्नी पाजी स्क्रीन पर आए पूरा थिएटर पागल हो गया था। और जिस Nostalgia की शुरू में मैं बात कर रहा था वो इसके सेकंड पार्ट में भर भर के है। एंड ऑनेस्टली सेइंग, डायरेक्टर ने उत्कर्ष को एज अ मेन लीड दिखाने की पूरी कोशिश करी, but Sunny paaji has stolen the show. इसका फर्स्ट हाफ 3 से 4 गानों के साथ बिल्डअप लेते लेते ही निकल जाता है और सेकंड हाफ में जितने भी सीन्स हैं, स्पेशली सनी पाजी वाले, उन पर तो भर भर के हूटिंग, सीटियां, तालियां बज रही थी, जो कि लाजमी भी था। मूवी में ameeshapatel का तो ज्यादा रोल नहीं था, लेकिन उनका भी काम ठीक ठाक ही था। मूवी का म्यूजिक अच्छा था और जो दो गानों को ओरिजिनल सिंगर्स के साथ रिक्रिएट करा गया था, that was a good decision. हालांकि मूवी के एक्शन सीक्वेंसेस का साउंड डिजाइन आपको वही नाइंटीज़ वाली वाइब देता है। और अगर इसके एंटेगनिस्ट की बात करें, जिसका नाम हामिद इकबाल है, जो कि पाकिस्तान आर्मी का जनरल है, वो तो कई जगहों पर इतना क्रिंज फील होता है कि क्या ही बोलूं। और भाई एक्शन सीक्वेंसेस का तो कुछ ज्यादा ही ओवर द टॉप कर दिया है, लेकिन as we all know this is Tara Singh's world, जहां पंप उखड़ सकता है वहां कुछ भी हो सकता है। और क्लाइमेक्स में कुछ ऐसा ही हुआ, मतलब कुछ भी। एंड एक बात बोलूं, you can not imagine Gadar without Tara Singh's giganteous personality. तो क्या ये 2 घंटे 45 मिनट की नॉस्टैल्जिक राइड वर्थ वॉचिंग है? तो मैं कहूंगा अगर आपको gadar पसंद आई थी तो ये भी पसंद आ सकती है, लेकिन सिर्फ Nostalgia के नाम पर। बाकी अगर स्टोरी को साइड में रख दें तो मूवी में मजे तो आए। बाकी अगर आपने gadar 2 देख ली है तो आपको कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंसेस कमेंट बॉक्स में जरूर से शेयर करना, और वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूं आपसे किसी नई वीडियो के साथ। Till then keep watching.